नमस्कार, एग्जिट पोल सामने आ चुका है और बीजेपी की प्रचंड जीत करीब करीब तय लग रही है। अगर एग्जिट पोल सही साबित होते हैं तब बीजेपी 400 तक पहुंचती नजर आ रही है कई एग्जिट पोल में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मेरे सहयोगी पंकज प्रसून जी और हमारे साथ एक खास मेहमान भी मौजूद हैं मनीष कश्यप। बहुत बहुत स्वागत है आपका भी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हम एक नई चर्चा शुरू करेंगे आज और हम दरअसल पूरे हिंदुस्तान की सभी सीटों को समझने की कोशिश करेंगे जो वीआईपी सीटें हैं, और मोटे तौर पर समझने की कोशिश करेंगे कि बीजेपी जो 400 के करीब पहुंच रही है इसमें सबसे बड़ा फैक्टर क्या है। और कुछ सीटें ऐसी हैं वीआईपी जहां बहुत बड़ा उलटफेर होता हुआ नजर आ रहा है, उन सीटों पर भी बात करेंगे। बिहार की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश की बात करेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे हम तमिलनाडु से, क्योंकि सबसे बड़ा जो परिवर्तन दक्षिण में Karnataka के बाद अगर कहीं नजर आ रहा है तो तमिलनाडु में। सबसे पहले पंकज जी, आपका ओपिनियन, आप इस पे क्या सोचते हैं? तमिलनाडु में जो दिखाया जा रहा है चौदह सीट के आसपास, क्या ऐसा हो सकता है?
तमिलनाडु में जब से द्रविडियन मूवमेंट शुरू हुआ है तब से वहाँ रीजनल पार्टियों का दबदबा रहा है। कांग्रेस कभी थी, पर कांग्रेस ने कभी उस रीजनल एस्पायरेशंस को चैलेंज नहीं किया कि राष्ट्रीय मुख्यधारा के साथ जोड़ने की कोशिश नहीं की, और कांग्रेस धीरे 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 कम होती चली गई। ए आई ए डी एम के और डी एम के, इन दोनों के बीच टक्कर होता रहा, लेकिन जयललिता के निधन के बाद तमिलनाडु की राजनीति बदलने लगी। ए आई ए डी एम के का दो फैक्शन हुआ, पन्नीरसेल्वम और पलानीस्वामी में। उसके बाद एक शशिकला छोटा सा चंक लेकर निकली है अपने साथ। तो विपक्ष बिखरा हुआ था और स्टालिन ने डीएमके को एकजुट रखा करुणानिधि की मौत के बावजूद। लेकिन वो स्पेस कौन भरेगा, विपक्ष अगर नहीं है तो। एक चुनाव तो बिल्कुल क्लीन स्वीप वो कर गए, विधानसभा चुनाव भी चले गए। धीरे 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 बीजेपी ने वहां उस ग्राउंड को भरना शुरू किया।
काम किया।
बीजेपी ने शुरुआत में कोशिश की थी कि दोनों फैक्शन के साथ मिलकर हम एक मजबूत विकल्प दे सके, लेकिन दोनों के डिफरेंसेस इतने बड़े थे, या फिर कभी-कभी बीच में कुछ ऐसी मैटर आ जाता था कि तमिलनाडु का इशू वगैरह कुछ आ गया रीजनल, तो वो हट जाते थे, ठिठक जाते थे। इस बार बीजेपी ने काफी हद तक वो ब्लैंक स्पेस को भरा है, और जो हमारा आकलन है, जो देख रहे हैं सुन रहे हैं, वो डबल डिजिट में इस बार वोट शेयर बीजेपी का आ रहा है।
तमिलनाडु का आपसे बहुत गहरा रिश्ता रहा है, आपने तो कमाल कर दिया।
देखिए, तमिलनाडु सरकार ने मेरे साथ गलत किया था और वो मुद्दा जो है इतना छोटा मुद्दा नहीं था। तमिलनाडु में जब मैं जेल में बंद था तो मैं अखबार लेके आता था, रोज़ पढ़ता था, तो वहाँ पे अंग्रेजी अखबार हो या रीजनल अखबार हो, वो खबर जो है छपता था वहाँ पे।
लेकिन जब मद्रास हाई कोर्ट का मदुरई बेंच ने जो है मुझे एन एस ए से रिहा कर दिया और एन एस ए क्वेस कर दिया, तो तमिलनाडु के अंदर भी एक मैसेज गया वहाँ के लोगों के अंदर कि नहीं, यहाँ की सरकार जो है वो थोड़ी सी गलत तरीके से जो है चीज़ों को दबाना चाहती है। एक सौकू शंकर यूट्यूबर है तमिलनाडु के, वो हर एक सरकार से सवाल पूछते हैं। वहाँ पे जो है भारतीय जनता पार्टी हो या ए I D M के जो हो वो हो या डी एम के हो, लेकिन उन्होंने जब जब डी एम के से सवाल पूछा तब तब उनको जेल में डाला गया। और कमाल की बात है कि मैं जिस मदुरई जेल में था, जिस सेल में था, उस सेल में उनको भी डाला गया था। मेरे जाने से पहले जो है उनको वहाँ पे रखा गया था। तो डीएमके जो है वहाँ पे पूरी तरीके से कंट्रोल करना चाहता है। जैसे खनन का एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ वहाँ पे, जिसमें सेंथिल बालाजी फंसे और भी बहुत सारे मंत्री फंसे, तो ये सारा चीज़ें जो है वो लोगों के सामने आ गया। शराब में जो है बहुत धांधली चल रहा है वहाँ पे। शराब का एमआरपी रहता है कुछ और और बेचा कुछ कुछ और रेट पे जाता है। वहाँ पे जो है रेड पड़ा, रेड पड़ा तो पता चला कि इस डिपार्टमेंट से जो मंत्री जुड़े हुए हैं वहाँ तक पैसे जाता है। वो सारी चीज़ों को दबाने का प्रयास किया गया। उसके बाद से Modi जी ने संगोल जो लोकसभा में स्थापित किया, हाँ सेंगोल जो स्थापित किया, उससे जो है तमिलनाडु का संस्कृति को कनेक्ट करने का कोशिश किया।
सेंगोल।
फिर काशी और तमिल संगम हुआ, काशी तमिल जो है ट्रेन चला। ये सारे चीज़ों से लोगों को लगने लगा कि नहीं, Modi जी जो है हमारे बारे में सोचते हैं और जो यहाँ की रीजनल पार्टियां हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारे, हम लोगों को जो है वोट बैंक की तरफ तरह समझती है। द्रविडियन हो या जैसे भी रीजनल पार्टियां जो है राजनीति करती हो, तो इसलिए जो है वहाँ पे मतलब कि भारतीय जनता पार्टी एक मजबूत विकल्प बन के उभरा है। और जो जयललिता थी उनका सारा का सारा वोट जो है वो बीजेपी की तरफ ट्रांसफर हुआ है, क्योंकि वहाँ पे जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं अन्नामलाई, के अन्नामलाई, वो एक रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी हैं और उन्होंने वीआरएस लेके आया है और उनकी छवि तमिलनाडु में बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। तो धीरे धीरे वो बीजेपी को भी मजबूत कर रहे हैं, अपने पैरों पे खड़ा भी कर रहे हैं। और यही कारण है कि आज जो है तमिलनाडु में जो जीरो पे बीजेपी था वो डबल डिजिट में दिख रहा है।
आपके हिसाब से क्या पहुँच सकती है बीजेपी? मतलब
देखिए, हम लोग तो यही कोशिश करेंगे कि 15 सीट जो है भारतीय जनता पार्टी को तमिलनाडु में मिलना चाहिए, लेकिन अगर हम डबल डिजिट में जाते हैं तमिलनाडु में तो ये हमारे लिए बड़ी बात है। अगर हम डबल डबल डिजिट में चले जाते हैं तो 2026 में जो विधानसभा का चुनाव होगा वहां पे तमिलनाडु में, वहां पे जो है हम जो है सरकार भी बना सकते हैं आ, कुछ छोटे आ, दलों के साथ मिलके, ये हम लोगों को ऐसा लग रहा है।
एक चीज़ और मैं जो बोल रहा हूँ तमिलनाडु के बारे में, नाइन्टीज़ के बाद तमिलनाडु ऑटोमोबाइल हब बना वहाँ पे और बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनियाँ भी आई। इस वजह से बहुत सारे बाहर के लोग भी वहाँ काम करने गए और तमिलनाडु के यूथ्स भी दूसरे राज्यों में गए हैं काम के सिलसिले में, चाहे वो साइबराबाद सिटी में चले गए हों या बेंगलोर वगैरह में काम कर रहे हैं। तो एक जनरेशन ऐसा तैयार हुआ है, उनसे पूछिएगा ना कि वो बिल्कुल एलूफ नहीं है, कटे हुए नहीं है।
वो कहते हैं कि नहीं ये रीजनलिज्म ठीक चीज़ नहीं है, मतलब आखिर सब तो इंडियन ही है ना।
हम्म।
जब बेंगलोर में भी कोई इशू होता है या हैदराबाद में कोई इशू हो, हाँ वो नहीं किसी
लैंग्वेज पे तो वहाँ पर बहुत मारपीट हो जाती है भाषा पर।
नहीं देखिए ये पूरा राजनीति जो है करुणानिधि का अस्सी के दशक से शुरू हुआ और जब राजीव गांधी ने आ, मतलब कि नई शिक्षा पॉलिसी जब लागू किया था 1986 के आसपास तो उस समय जो है एक बहुत बड़ा हिंसा हुआ तमिलनाडु में।
ज़माने में था। देखिए प्राउड होना अलग चीज़ है। हम्म।
वो हिंसा जो हुआ उसका देन जो है वहाँ का रीजनल पॉलिटिक्स था और उसमें सबसे बड़ा योगदान जो है करुणानिधि का था। उस हिंसा में जो है अनेकों लोग मारे गए, कोर्ट में केस गया, उसके बाद से जो है बहुत सारी चीज़ों को वो जो होते रहा और वहाँ से जो है तमिलनाडु जो है रीजनल लैंग्वेज पे जो है ज़्यादा फोकस किया। रीजनल लैंग्वेज पे रीजनल लैंग्वेज का सम्मान होना चाहिए, हर एक स्टेट का अपना रीजनल लैंग्वेज होता है और उसका सम्मान करना चाहिए। लेकिन रीजनल लैंग्वेज के साथ मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि जो देश का जो है एक भाषा, जैसे चीन जो है ग्रो किया या जापान ग्रो किया या अमेरिका ग्रो किया, यूरोपियन कंट्री ग्रो किया, उसके पीछे का रीजन ये है कि जो भी कंट्री ग्रो किया उस कंट्री का अपना एक एक लैंग्वेज होता था। हालांकि रसिया में भी आप जो है अलग अलग जगहों पे चले जाते हैं तो थोड़ा सा टोन बदल जाता है, तरीका बदल जाता है। और साइबेरिया के जंगल और भी बहुत सारे जगहों पे चले जाते हैं, जब मॉस्को से दूर चले जाते हैं आप तीन हज़ार किलोमीटर दूर चले जाते हैं तो अलग अलग लैंग्वेज है। लेकिन वहाँ का एक मेन लैंग्वेज है जिसको रशियन बोलते हैं। उसके बाद से जो है इटली में चले जाइए, इटालियन, फ्रेंच, फ्रांस में स्पेनिश। हमारे यहाँ के लोग जो है छोटा सा देश स्पेन है उसका स्पेनिश लैंग्वेज सीखते हैं। लेकिन भारत का अपना कोई उस प्रकार का लैंग्वेज नहीं हुआ जो kanyakumari से लेके कश्मीर तक लोग जो है एक लैंग्वेज अपना रीजनल जाने और जो है नेशनल लैंग्वेज को भी जाने। तो उस प्रकार का लैंग्वेज को एस्टेब्लिश करने का प्रयास जो है किया गया, अनेकों पार्टियों के द्वारा किया गया। लेकिन जब जब वो ऐसा प्रयास किया गया तो कुछ लोकल पॉलिटिशियन जो लोकल राजनीति करते हैं और सिर्फ और सिर्फ एक ही स्टेट में राजनीति करते हैं, वो लोग बीच में आके खड़े हो गए। करुणानिधि को इस दर्द का एहसास तब हुआ जब करुणानिधि को लगने लगा कि हम जो है पीएम बन सकते हैं। छियासी में ये सब हुआ और उनको लगने लगा कि इक्यानवे बानवे में जो देवगौड़ा साहब और भी बहुत सारे लोग जो पर, प्रधानमंत्री बने, तो उनको लगने लगा कि हम भी बन सकते थे, लेकिन उन्होंने रीजनल एक स्टेट को अपने आप में अपने अंदर समेट लिया।
जी, इंद्र कुमार गुजराल हुए, देवगौड़ा हुए वगैरह। हम्म। कि Hindi Hindi speaking people will not accept me, ऐसा
हाँ हाँ, तो वो लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया और यही चीज़ें जो है सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो गया। लेकिन जैसा कि भैया ने बताया है कि अभी जो है तमिलनाडु के लोग जो है बाहर आने लगे और चेन्नई जो ऑटोमोबाइल का हब बन गया, केमिकल जो है ज़्यादातर जो है वहाँ पे केमिकल की फैक्ट्रियाँ जो है वो चेन्नई में है।
बिल्कुल फैक्ट
जो आ, मलेशिया और सिंगापुर के जो ज़्यादातर इन्वेस्टर है जैसे टी वी एस और भी बहुत सारे, तो वो जो है वो चेन्नई में ही आके इन्वेस्टमेंट किए।
बहुत सारे ऑटोमोबाइल्स के साथ।
तो ये ये सबसे बड़ा रीजन था एमजीआर का, एमजीआर के वजह से और जयललिता के वजह से वो लोग आए। लेकिन जब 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 डीएमके की सरकार वहाँ पे आती है तो फॉरेन इन्वेस्टर जो है वो परेशान हो जाते हैं।
बहुत सारा रीजन है, कमीशन और भी बहुत सारा रीजन है, वो परेशान हो जाते हैं। तो वो लोग जो है परेशान जब होते हैं तो उनके एम्प्लॉय परेशान होते हैं, तो धीरे धीरे बात नीचे आती है। और अभी जो है नॉर्थ इंडिया के बहुत सारे लोग हैं, इसलिए जो है वोट ट्रांसफर हुआ है बीजेपी की तरफ और इस बार जो है डबल डिजिट, अगली बार बीजेपी जो है विधानसभा के चुनाव में सरकार बनाएगी।
मैं बताऊँ एग्जैक्ट मैं चुनाव के बारे में बताता हूँ। इस बार बीजेपी खराब से खराब हालत में दो से तीन सीटें ला रही हैं और बेहतर हालत में जो हमारा कैलकुलेशन है पाँच के आसपास आ सकता हाँ।
देखिए मैं जो देख रहा था 2019 में भी अच्छा खासा वोट प्रतिशत था बीजेपी का।
नहीं, वोट प्रतिशत था, लेकिन एक थ्रेशोल्ड जो जीतने के लिए होता है ना कि आपको इतना सीट लाना है,
थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स प्रतिशत वोट था लेकिन इस बार तो बहुत मतलब मैजिक आप कह सकते हैं बीजेपी के लिए ना।
वही मैंने बताया ना कि एआईडीएमके का जो खाली स्पेस था उसको बीजेपी, हाँ बीजेपी ने बहुत फुलफिल किया है।
ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास दिखा रहा है कि दिखा रहे हैं सारे सर्वे।
और बिल्कुल मैं कह ही रहा हूँ। और वहाँ अब आमतौर पे हमारे यहाँ क्या परसेप्शन है कि हिंदी से नफरत करते होंगे, ये बदल रहा है। साउथ के वो जो चाहे फिल्म इंडस्ट्री की वजह से हो, साउथ की फिल्में यहाँ रिलीज़ हो रही है, जो क्रॉस पॉलिनेशन हो रहा है, कलाकार जा रहे हैं, या जिस तरह इकोनॉमी का हो रहा है, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हब हो गया, ऑटोमोबाइल्स हो गया, केमिकल, हर तरह के लोगों की जरूरत उनको भी पड़ने लगी ना। तो अब सिर्फ किससे नफरत करके आप नहीं कर सकते, तो वहाँ भी बदल रहा है सोसाइटी, बहुत तेजी से बदल रहा है। मैं तो मानता हूं कि अर्थ जो है ना, मतलब इकोनॉमी, वो समाज बदलता है।
अच्छा मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ आप, आप बिहारी मजदूरों का एक बहुत बड़ा इशू चला था जिसमें आप फंसे थे।
हम्म।
बिहारी मजदूर क्या तमिलनाडु में वोट करता है या वो बिहार का ही वोटर है अभी भी?
नहीं नहीं,
नहीं, बहुत सारे लोग जो है वोट करते हैं। जैसे कोयम्बटूर एरिया है जो त्रिपुर नया डिस्ट्रिक्ट बना है, कोयम्बटूर, हाँ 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 त्रिपुर जो कांड हुआ था जिसमें हम लोग जेल गए थे, तो त्रिपुर नया डिस्ट्रिक्ट बना है, वो कोयम्बटूर के बगल में है और कोयम्बटूर से ही कट के बना है।
हाँ। हाँ। जहाँ से अन्नामलई खड़े हुए हैं। हम्म।
वो एरिया हुआ, फिर से ईरोड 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 हुआ, फिर साउथ चेन्नई, इसलिए कि वहाँ पे ऑटोमोबाइल का बहुत सारा कंपनियाँ हैं।
साउथ चेन्नई, साउथ चेन्नई में भी बहुत सारे नॉर्थ इंडियंस। हम्म हम्म
फिर kanyakumari हुआ, फिर रामेश्वरम हुआ।
हम्म
जैसे साउथ चेन्नई हो गया, kanyakumari हो गया, रामेश्वरम हो गया, त्रिपुर हो गया, कोयम्बटूर हो गया, ईरोड हो गया, सांगरूर एक डिस्ट्रिक्ट है वो हो गया, ऊटी हो गया, कोडेकनल हो गया, ये सब एरिया जो है। और कुछ एरिया जैसे कृष्णागिरी, जैसे वो जो बेंगलुरु से सटा हुआ, Karnataka से सटा हुआ या केरल से सटा हुआ या कोस्टल एरिया है, यहाँ पे बीजेपी धीरे धीरे जो है अपना वर्चस्व बढ़ा रहा है। जैसे सेंटर में आप चले ये मदुरई, मदुरई एक ऐसा शहर है जो कहा जाता था कि तमिलनाडु की सांस्कृतिक राजधानी है और मंदिरों का शहर है मदुरई, जहाँ पे मीनाक्षी टेम्पल है। वहाँ पे, वहाँ से निर्मला सीतारमन आती है, उनका घर है मदुरई में। जब मैं जेल में था तो बहुत सारे लोग मुझसे मिलने भी आए थे वहाँ पे। वहाँ पे भी बीजेपी जो है मजबूत हो रहा है मदुरई में, और अप्रत्याशित रूप से, मतलब कि अगर मदुरई में मजबूत हो गया बीजेपी, चेन्नई में है ही, कोयम्बटूर में है ही, kanyakumari है ही, रामेश्वरम है ही, और भी कुछ डिस्ट्रिक्ट में है ही, तो बीजेपी जो है ऑलमोस्ट जो है तमिलनाडु का हर एक एरिया में हो जाएगा मजबूत।
kanyakumari में है, हम्म
तो मतलब ये
और
एक लास्ट में बताता हूं, एक जो एक एंगल और है इसमें, इन्होंने मंदिर के बारे में बात की ना, तो ये स्टालिन क्रिश्चियन,
2014 के बाद हुआ है कि इसका कोई असर दिख रहा है आपको नतीजे में? अच्छा, बहुत सारे बयान भी आए थे।
हाँ, और वो जो सनातन एंटी सनातन जो बयान आया कि सनातन एड्स है, सनातन डेंगू है। एक चीज और वहाँ हुआ है, वहाँ के टेम्पल्स का जो मैनेजमेंट है ना, उसमें बहुत इंटरफेरेंस बढ़ा है। तो वहाँ के लोगों के बीच ये है कि एक क्रिश्चियन गवर्नमेंट जानबूझ के हिंदू टेम्पल्स को टारगेट कर रहे हैं। जैसे मैं बता रहा हूँ, मदुरई की बात कर रहे थे, वहाँ एक टेम्पल है, बहुत पुराना टेम्पल है, मैं वो अयप्पा स्वामी का मंदिर है वो शायद।
हम्म
वहाँ क्या किया पता है कि जो पवित्र पौंड होता है उसको इन्होंने प्रोजेक्ट लाया कि स्विमिंग पूल बना देंगे। वो समझिए आस्था से जुड़ा हुआ है, स्विमिंग पूल बना देंगे। कई ऐसे मंदिरों का आपने वीडियो फुटेज देखा हो कि जबरदस्ती मुसलमान घुस गए कि हम वहां मीट खाएंगे ही खाएंगे।
वहाँ पे ए, मतलब कि वहाँ की गवर्नमेंट ने जो है मतलब कि सांप्रदायिक हिंसा फैलाने का जो टॉप लेवल होता है ना, उस चीज को पार कर गया।
तो इस तरह का ये है ना। हम्म हम्म हम्म
और ये लोग आरोप लगाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है सांप्रदायिक बातें करती है।
तो इस वजह से
सबसे पहले हिंदू धर्म, सनातन धर्म को डेंगू मलेरिया जो है लोकसभा चुनाव में सबसे पहले किसने बोला? अब जब आप बोलेंगे तो आपको रिप्लाई तो मिलेगा ही। और जिस कोर्ट में मेरा केस चल रहा था उसी कोर्ट में पटना में एम के स्टालिन का बेटा उदयानिधि स्टालिन का भी केस सेम कोर्ट में पटना में चल रहा था। और जिस दिन मेरा सुनवाई होता था ऑलमोस्ट उनका भी सुनवाई उसी दिन होता था। उनको तो आना पड़ेगा। और इस मुद्दे पे या तो वो सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगेंगे, ये फिक्स है, फिक्स हो गया, या तो माफी मांगेंगे या तो उनको जेल जाना पड़ेगा, ये फिक्स हो गया। जिस हिसाब से जो है सुनवाई चल रहा है। आ, मैं सुनवाई को देखा हूं, सुना हूं, उनके वकील जो है रिप्रेजेंट वहां पे कोर्ट में रहते थे, और वकील भी कौन, बिहार के ही वकील रहते थे, और वकील भी कौन, हिंदू वकील रहते थे, जिनको जो है, जिन सनातन धर्म के लोगों को जो है उन्होंने डेंगू मलेरिया बोला। तो ये बहुत बड़ा इंपैक्ट डाला। और अगर तमिलनाडु में बीजेपी मजबूत हो रही है तो समझिए कि बीजेपी का जो विजन है बीस सैंतालीस का, यानी ट्वेंटी फोर्टी सेवन, यानी दो हज़ार सैंतालीस का, समझिए कि तब तक बीजेपी को कोई हिला डुला नहीं सकता है अगर तमिलनाडु में मजबूत हो गया तो।
दो हज़ार सैंतालीस का, हाँ।
क्योंकि Karnataka में हम मजबूत है, हम Karnataka में 22 प्लस सीट जीत रहे हैं, हम 10 प्लस सीट जो है हम तेलंगाना में जीत रहे हैं 100 परसेंट, सत्रह सीट है उसमें 10 हमारा अगर वर्स्ट कंडीशन रहा, एकदम खराब कंडीशन रहा, तब हम तेलंगाना में 10 सीट जीतेंगे, एकदम फिक्स है। उसके बाद से हम AndhraPradesh में हम आ, जो है आ, कम से कम गठबंधन के साथ जो, हाँ।
एक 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 मैं बताता हूँ। जैसे कि इन्होंने तेलंगाना का नाम लिया, तेलंगाना में बीआरएस इस बार बिल्कुल कोलैप्स कर गई है।
अच्छा, तेलंगाना में भी बहुत मैजिकल फिगर आ रहा है, मतलब
हाँ, क्यों
मैजिकल फिगर नहीं है,
वोट परसेंट
आ रहा है, क्यों आ रहा है मैं बता रहा हूँ।
देखिए वो देखिए तेलंगाना में मैजिकल फिगर नहीं है, वो बीजेपी का मेहनत है।
गजब का इजाफा हुआ है।
बीजेपी जो है आज अगर मेहनत करता है ना तो एट ए टाइम कल रिजल्ट उसको नहीं चाहिए। बीजेपी आज मेहनत करता है तो उसको रिजल्ट चाहिए, किसी भी हाल में चाहिए और भविष्य में चाहिए। जैसे अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा। जब अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्नीस में कहा था जब कांग्रेसी जो है मजाक उड़ाते थे, तो उन्हें पता था कि अंधेरा छटेगा और सूरज निकलेगा। सूरज निकला, उन्नीस में निकला, अटल बिहारी वाजपेयी तेरह दिन के लिए प्रधानमंत्री बने, फिर तेरह महीना के लिए बने और फिर जो है उस एक पूरा कार्यकाल जो है उन्होंने कंप्लीट किया। इसी प्रकार से AndhraPradesh में जब अनडिवाइडेड स्टेट हुआ करता था, आज से नहीं, जब अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार उन्नीस सौ संतानवे नाइनटीन नाइन्टी सेवन में
1996 में चुनाव हुआ था 97 में इन्होंने तेरह दिन के लिए
हाँ जब वो बने पहली बार, तब से उनका फोकस जो है Karnataka और AndhraPradesh, ये दोनों स्टेट रहा तब से कि हम बीजेपी वालों को किसी भी हाल में Karnataka और AndhraPradesh इंटर करना है। उनके रीजन,
अच्छा, स्वर्णिम चतुर्भुज शायद
वो तो हाँ वो तो चारों चारों मेट्रो को जोड़े थे।
हाँ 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 उनके रीजन में जो है, उनके रीजन में जो है Karnataka इन हो गया, Karnataka में बीजेपी की सरकार आ गई उनके रीजन में। AndhraPradesh बचा हुआ था, AndhraPradesh दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक तेलंगाना हो गया, एक AndhraPradesh हो गया।
तेलंगाना बना।
अगला जो चुनाव होगा उसमें AndhraPradesh और तेलंगाना ये दोनों स्टेट में बीजेपी सरकार बनाएगी और इस समय जो है दोनों स्टेट में 10-10 सीट से ज्यादा लाएगी।
मैं मैं बताता हूँ थोड़ा सा। जब AndhraPradesh का बंटवारा होना था ना तो कांग्रेस अपोज कर रही थी और बीजेपी सपोर्ट कर रही थी। तो तेलंगाना में वहीं से बीजेपी का काम शुरू हुआ कि तेलंगाना बनने के खिलाफ थी कांग्रेस। और उस समय चूंकि मूवमेंट स्ट्रक्चर, पूरा पार्टी स्ट्रक्चर बीआरएस के साथ था, तेलंगाना राष्ट्र समिति उस वक्त थे, चाहे के चंद्रशेखर राव जो थे वो, तो ठीक है, उसका उनको बेनिफिट मिला। जब के चंद्रशेखर राव हटे, मैं बोल रहा हूं कि इस बार उनकी पार्टी बिल्कुल कोलैप्स कर रही है, कोलैप्स कर रही है। वो शराब घोटाले में उनकी बेटी के साथ जो हो रहा है, लंबे समय तक शासन करने के बावजूद उन पर करप्शन के बहुत सारे चार्जेस हैं। उनके बारे में एक चीज़ और है कि वो अपने महल नुमा घर में रहते थे, आम लोगों से मिलते उलते नहीं थे। तो इस तरह से क्या आ, नहीं, अब बीजेपी ने हाँ आइलैंड खरीद लिया।
मैंने तो ये भी सुना कि आइलैंड आइलैंड खरीद लिया, ऐसे भी आरोप
और बी, अब बीजेपी क्या कर रही थी,
देखिए आइलैंड आइलैंड बहुत सारे नेताओं ने खरीदा है, विपक्ष के, ऐसा नहीं है कि एक ही नेता ने।
हम्म हम्म
तमिलनाडु में भी बहुत सारे नेता जो है वो आइलैंड खरीदे हैं और उनकी भी सच्चाई बहुत जल, जल्द सामने आने वाली है।
चिपक गया आरोप उनके साथ जो चिप हम्म
यहाँ तक कि एम के स्टालिन के जो सुपुत्र हैं उदयानिधि स्टालिन, जो फिल्मों में जो है सुपर फ्लॉप हो गए, साउथ के सुपरस्टार बनने का उन्होंने प्रयास किया और खूब पैसा इन्वेस्टमेंट किया गया, फ्लॉप हो गए।
हाँ नहीं चला।
उसके बाद से दुबई में और सिंगापुर में, मलेशिया में, मॉरिशस ऐसे देशों में जो है उन लोगों का जो है बहुत सारी चीज़ें अब धीरे धीरे सब सामने आएगा। इसलिए जो है Karnataka, तमिलनाडु और AndhraPradesh, तेलंगाना, ये चार स्टेट में बीजेपी जो है अप्रत्याशित रूप से मजबूत। उसके बाद से उड़ीसा में जो हम लोगों का सीट जो है पहले कम था, इस बार जो है उड़ीसा में दो या तीन सीट जो है बीजेडी को आएगा, क्योंकि जो नवीन पटनायक थे वो अपने घर से बाहर नहीं निकलते थे।
अच्छा हाँ, वीके ये पांड्यन ने तो शायद दुबई
हाँ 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 हाँ।
नहीं, पांड्यन South इंडियन है,
नहीं
हाँ
पांड्यन इज
नहीं नहीं
अच्छा,
not Odia.
हाँ, नहीं, वो पूरा
अभी एक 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 आपने वीडियो देखा था?
हाँ
पूरा स्टेट को जो है वो जो अधिकारी है वो पांड्यन वहीं चलाते थे पूरा स्टेट को पूरा।
पांड्यन चला रहा है। हम्म
और इनको निकलने के लिए बैन था। ये नवीन पटनायक जी जो है पब्लिक के बीच में नहीं जाते थे। इस बार जो है एक मंच से उनका वीडियो वायरल हुआ जो
हाँ मैं इसी वीडियो की बात
हाथ
हाथ पूरा कांप
कर
पकड़ कंट्रोल कर रहा है।
रहा था, तो उसके बाद से उनका, तो अब जरा बताइए, ठीक है आप आप बहुत बड़े विरासत को लेके आते हैं, बीजू पटनायक के आप बेटा है, बीजू पटनायक को जो है वहां पे मसीहा की तरह माना जाता है, ये बात सत्य है। आपका भी जो है पहला कार्यकाल दूसरा कार्यकाल अच्छा रहा, ये भी बात सत्य है। लेकिन बार बार आपको मौका लोग क्यों देगा? आपके बाबूजी के नाम पे तो बार बार मौका देगा नहीं। तो इसलिए जो है इस बार लोगों ने ठान लिया है कि नवीन पटनायक जब स्टेट को चला ही नहीं रहे हैं, जब वो कुछ कर ही नहीं रहे, पांड्यन जब सब कुछ कर रहे हैं, तो क्यों ना हम भारतीय जनता पार्टी को मौका दें। और भारतीय जनता पार्टी वहां पे जो है इस बार जो है अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है और प्रत्याशित रूप से सीटें बढ़ रहा है और अगली बार बीजेपी जो है उड़ीसा में भी सरकार बनाने वाली है।
दो तीन सीटों पे समेट दिया है।
मैं मैं नहीं तीनों नहीं नहीं मैं तीनों स्टेट का छोटा सा एक एक लाइन में बताता हूँ। AndhraPradesh में गेन इसलिए कर रही है कि Y S Y S R Congress जो है वो लगातार शासन में है, वहां पलटते रहता है। इस बार बीजेपी, चंद्रबाबू नायडू और जनसेना नाम है पवन कल्याण वाली, ये तीनों ने कंबाइंड एक साथ चुनाव लड़ा है। और वोट शेयर जब बीजेपी ने कैलकुलेट किया तो देखा कि भले ही चंद्रबाबू नायडू का सीट बिल्कुल कम हो गया था, लेकिन उनका वोट शेयर इंटैक्ट था। उसमें सात परसेंट बीजेपी का वोट शेयर और जनसेना का अगर जोड़ देते हैं तो सरकार बनाने की स्थिति में आती है। और तमाम एग्जिट पोल्स बता रहे हैं कि बहुत अच्छा कर रहा है ये गठबंधन।
अच्छा पवन कल्याण ने ज़बरदस्त मेहनत की है।
नहीं, पवन कल्याण देखिए,
नहीं, पवन कल्याण कल, पवन कल्याण के साथ स्टारडम है, के चंद्रबाबू नायडू के साथ जो पार्टी स्ट्रक्चर है, और बीजेपी संगठन चलाना जानती है कि कैसे चलाना है।
और मैं तो देख रहा था वीडियो वो अपने सभा
के चंद्रबाबू नायडू जो,
हाँ
में नारा लगा रहे थे अब की बार 400 पार का।
हाँ,
लोगों
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
के चंद्रबाबू
से नारा
तो उसका AndhraPradesh में बीजेपी को फायदा हुआ, बीजेपी जीरो है।
नायडू को के के चंद्रबाबू नायडू को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था बीच में, उनको लगने लगा था वो कांग्रेस कांग्रेस में चले गए थे उस समय, उनको लगने लगा था कि हम प्रधानमंत्री का चेहरा बन सकते हैं, क्योंकि वो बहुत बड़े एनटीआर के परिवार से आते हैं, जूनियर एनटीआर भी उनके रिश्तेदार लगते हैं और एनटीआर जो वहाँ के मतलब कि बहुत बड़े नेता होते थे एक समय, जो फिल्मों से जो है वहाँ पे आते थे, उनके शायद से दामाद लगते हैं के चंद्रबाबू नायडू।
प्रधानमंत्री का एस्पिरेशन, हाँ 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 हम्म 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 हम्म।
तो उनको लगने लगा कि हम जो है कांग्रेस के साथ मिलकर प्रधानमंत्री का चेहरा या प्रधानमंत्री नहीं बन सकते, तो गृह मंत्री या बड़ा मंत्रालय जो है रक्षा मंत्रालय ये सब कुछ लगने लगा। फिर उन्हें लगा कि नहीं हम तो गलत जगह जाके फंस गए, यहाँ पे तो सब जो है लुटेरों का जो है फौज है इंडी गठबंधन में जो है, और सब अपने आप को प्रधानमंत्री मानते हैं, सब अपने, अपने आप को रक्षा मंत्री गृह मंत्री।
इस बार जो नीतीश कुमार ने किया था ना पिछले चुनाव में चंद्रबाबू नायडू
के चंद्रबाबू नायडू
के चंद्रबाबू
कर रहे थे,
ने
और और टीआरए बीआरएस के
और
हाँ इस बार बीआरएस ने कोशिश की थी।
के चंद्रशेखर राव ने भी कोशिश की थी।
और और उनको जब होश ठिकाने आया तो उनको लगा कि हमारा नेचुरल अलायंस जो है अटल बिहारी वाजपेयी ने जो बनाया था वही भारतीय जनता पार्टी के साथ ही है, और अगर नहीं हुआ तो हम धीरे धीरे जो है वो पतन मतलब की ओर चले जाएंगे।
हम्म।
तो पवन कल्याण और बीजेपी का तो था ही, उसमें के चंद्रबाबू नायडू आ गए वहां पे, तो जो है ये संगठन मजबूत हुआ, और जब संगठन मजबूत हुआ तो वहां से वाईएसआर जो है वो धीरे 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 जो है वो जमीन खो दिया और उसका रिजल्ट इस बार देखने को
हम्म।
एक चीज और है कि जब चंद्रबाबू नायडू जब बीजेपी के साथ थे, जो काम हुआ था
मिला।
हम्म।
उस समय हैदराबाद और साइबराबाद सिस्टर सिटीज़ आज देखिए ना, चंद्रबाबू नायडू के जाने के बाद आज हैदराबाद डाउनफॉल है और बेंगलोर न्यू आईटी हब के रूप में ज़्यादा अप है वो। तो ये बात AndhraPradesh के लोग भी समझ रहे हैं कि जो काम हुआ था वो नहीं हुआ है अभी।
सिकंदराबाद वैसे का वैसे ही रह गया, जो बनाया गया था सिकंदराबाद को, अटल बिहारी वाजपेयी का ड्रीम प्रोजेक्ट था कि हाँ नहीं अभी तो अभी तो वो लफड़ा है, अमरावती बनेगा कि कौन बनेगा।
हाँ ज्यों के त्यों है। हाँ। नहीं, अभी अमरावती बननी है ना राजधानी उनकी तो वो बहुत हाँ क्या बनेगा?
अब अब अगर चंद्रबाबू नायडू की सरकार आ जाती है तो अमरावती हंड्रेड परसेंट राजधानी बनेगा, अगर वाई एस आर की रहती है तो तो ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है अमरावती।
हम्म। बहुत मेगा प्रोजेक्ट है, बहुत मेगा प्रोजेक्ट है।
देखिए अटल बिहारी वाजपेयी का ड्रीम प्रोजेक्ट था कि हम देश में जो है गोल्डन गोल्डन कॉरिडोर बनाएं और गोल्डन कॉरिडोर के एक एक कोने पे जो है हम साइबर सिटी बनाएं।
हम्म। बिल्कुल।
जैसे गुरुग्राम को बनाया गया यहाँ पे दिल्ली, उसके बाद से पूना बनाया गया, बेंगलुरु बनाया गया, हैदराबाद बनाया गया।
हम्म।
और पूना के जगह पे अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रयास किया था कि कोलकाता को बनाया जाए, लेकिन कोलकाता में वो चीज़ें देखने को नहीं मिला कि साइबर हब हब नहीं बन सकता है। तो कोलकाता के जगह पे जो है पूना, तो पूना, बेंगलुरु, हैदराबाद और गुरुग्राम, ये चार सिटी बनाया गया अटल बिहारी वाजपेयी के समय में। उसके बाद हाँ नहीं चार
गोल्डन कॉरिडोर,
वो चारों पॉइंट पे था वो।
पॉइंट पे जो है वो साइबर सिटी बनाया गया। उसके बाद से गुरुग्राम डेवलप हुआ, पूना डेवलप हुआ, बेंगलुरु डेवलप हुआ, और जिस हिसाब से सिकंदराबाद को बनाया गया था, इन सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट जो है सिकंदराबाद में लगाया गया था। लेकिन सिकंदराबाद जो है डाउनफॉल में चला गया, वाई एस आर आए और भी बहुत सारी चीज़ें।
नहीं, फिर बहुत हुआ नहीं।
तो अब जो है लोगों को समझ में आने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी तो इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करती है। जैसे कांग्रेस के समय में उन्नीस सौ दो हज़ार चौदह में एक लाख करोड़ रुपया खर्चा होता था, अभी जो है तैंतीस लाख करोड़ रुपया तो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्चा होता है। तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर पे आप एक रुपया खर्चा करते हैं तो वो तीन गुना यानी तीन रुपया रिटर्न देता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये बहुत बड़े बड़े अर्थशास्त्री भी कहते हैं, मनमोहन सिंह भी अर्थशास्त्री थे, वो भी इस बात को जानते थे, लेकिन उनको तो सोनिया अम्मी जान से जो है प्रेशर था, इसलिए वो इस प्रकार से काम नहीं कर पाए। तो ये सारी चीज़ों के वजह से जो है तेलंगाना में और AndhraPradesh में बीजेपी मजबूत हो रहा है। और जो उड़ीसा है, उड़ीसा में जो फ्लड मैनेजमेंट और जो साइक्लोन मैनेजमेंट जो
हाँ।
कट कमीशन का बहुत बड़ा इशू था वहां पर।
एनडीआरएफ एनडीआरएफ ने जो किया, और जब जब जो है साइक्लोन आता है उसके पहले जो है Modi जी और Modi जी की पूरी टीम, पूरा एनडीआरएफ जो पहुंच जाता है और उड़ीसा के लोगों को जो उड़ीसा के लोगों का जो जान बचाता है, और उस बीच में नवीन पटनायक अपने घर में बैठे रहते हैं, ये जो है उड़ीसा के लोगों को दिल पे लगा और उन्हें लगा कि नहीं इस बार जो है Modi जी को साथ चलना चाहिए।
एक एक चीज़ और है अनुपम, उड़ीसा में क्या हुआ ना कि नवीन पटनायक की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी वो अनाज बांटो योजना। अब Modi जी पाँच पाँच किलो अनाज पूरे भारत को दे रहे हैं। उड़ीसा में क्या करता है पता है, अनाज Modi जी का थैला पे नवीन पटनायक का फोटो लगा के बांट देता है।